Hello students, I am Savita Gupta, language instructor. Welcome in Learn with Savita. आज हम क्लास ट्वेल्थ की इंग्लिश बुक फ्लेमिंगो की पोएट्री keepingquiet के Question Answer इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं। So directly coming to our question answer. What does the title of the poem suggest? What do you think the poem is about? इस कविता का शीर्षक क्या बता रहा है? आपके अनुसार यह कविता किस बारे में है? The title of the poem suggest the importance of silence. इस कविता का शीर्षक मौन का महत्व बता रहा है। The poem is about the importance of self importance and introspection. यह कविता आत्म महत्व और आत्मनिरीक्षण के बारे में है। It's also an appeal for universal harmony. ये कविता सार्वभौमिक सद्भाव की भी अपील करता है, यानी सबके प्रति सद्भावना का अपील करता है। Why does the poet count up to twelve? कवि बारह तक की गिनती गिनने को क्यों कहता है? The poet counts up to twelve because कवि बारह तक की गिनती गिनने के लिए इसलिए कहता है क्योंकि the twelve figures on the clock, घड़ी पर अंकित बारह तक के अंक, represent the movement, time, unity and newness. ये जो बारह तक के अंक हैं ये क्या बता रहे हैं, किस चीज़ की प्रतीक हैं ये? मूवमेंट, गति, समय, एकात्म और नवीनता के प्रतीक हैं। इसलिए कवि बारह तक का अंक गिनने को कह रहा है। What will counting up to twelve and keeping still help us to achieve? बारह तक की गिनती गिनने और शांत रहने से हमें क्या प्राप्त होने में सहायता मिलती है? Counting up to twelve and keeping still gives us time to introspect ourselves. बारह तक की गिनती गिनने और उसके बाद शांत मन से रहने पर हमें क्या होता है? इंट्रोस्पेक्ट यानी कि आत्मनिरीक्षण करने के लिए समय मिलता है। इन this way, इस तरह We can recuperate our energy and restart our activities with fresh energy and zeal. तो इस तरह हम पुनः अपने अंदर ऊर्जा का संचार पाते हैं और एक नई ऊर्जा, फ्रेश ऊर्जा और उत्साह के साथ पुनः अपनी गतिविधियों को शुरू कर देते हैं। What do you think the poet advocates total inactivity and death? Total inactivity, पूर्ण निष्क्रियता, डेथ यानी कि मृत्यु। क्या आपके विचार से कवि पूर्ण निष्क्रियता और मृत्यु का समर्थन करता है? No, the poet doesn't advocate total inactivity and death. नहीं, कवि पूर्ण निष्क्रियता और मृत्यु का समर्थन नहीं करता है। He clarifies that he has no truck with death. वह स्पष्ट करता है कि उसकी बात मृत्यु से संबंधित बिल्कुल नहीं है। According to him, life is meant to live the fullest. कवि के अनुसार जीवन का अर्थ इसे पूर्ण रूप से जीने में है, पूर्ण रूप से जीवन का आनंद लेने में है। He just want to keep quiet and suspend all our activities for a few seconds. वह सिर्फ इतना चाहता है, कवि सिर्फ इतना चाहता है कि हम अपनी सारी गतिविधियों को कुछ सेकंड्स के लिए रोक दें, शांत रहें, so that we can introspect ourselves and restart our activities with fresh energy and zeal, ताकि हम अपना आत्मनिरीक्षण कर सकें, अपने बारे में सोच सकें और उसके बाद एक नई ऊर्जा और नए उत्साह के साथ अपनी संपूर्ण गतिविधियों को फिर से कर सकें। What is the sadness that the poet refers to in the poem? वह सैडनेस, उदासी क्या है जिसका जिक्र कवि कविता में कर रहा है? When people don't introspect and fail to understand themselves, जब लोग आत्मनिरीक्षण नहीं करते हैं तो खुद को ही समझने में असमर्थ रहते हैं। Then sadness arises, और तब ये उदासी या दुख पैदा होती क्योंकि वो समझ ही नहीं पाते कि वो क्या करना चाहते, क्या नहीं करना चाहते, उन्हें क्या चाहिए और क्या नहीं चाहिए, ये समझ नहीं पाते हैं। The poet wants that people should overcome this sadness by introspecting themselves. कवि चाह रहा है कि लोग शांत रहें, शांत रह करके आत्मनिरीक्षण करें और अपने अंदर के, अपने सामने के इस दुख को, अपने आप को न समझ पाने के इस दुख को क्या करें, दूर करें। What symbol from nature does the poet invoke, invoke to say that there can be life under apparent stillness? Apparent stillness, प्रत्यक्ष स्थिरता, यानी कि वो स्थिरता जो हमें बाहरी तौर पर स्पष्ट रूप से दिखाई दे रही है। तो प्रत्यक्ष स्थिरता में जीवन हो सकता है, ये उदाहरण देने के लिए कवि प्रकृति से क्या प्रतीक लेते हैं? In this poem the poet uses the symbol of the earth. इस कविता में ये उदाहरण देने के लिए कवि पृथ्वी का उदाहरण प्रतीक के तौर पर ले रहे हैं। To say that there can be life under apparent stillness, और कहते हैं कि प्रत्यक्ष स्थिरता या शांति के नीचे जीवन चलता रहता है। He says that the earth appears to be dead in the winter season. कवि कहता है कि विंटर सीजन में, यानी कि ठंड के मौसम में पृथ्वी बिना हरियाली के मृत प्राय लगती है। But when the spring season comes, लेकिन जैसे ही बसंत ऋतु आती है, it becomes alive with all its new plants and flowers. ये अपने नए पौधे और फूलों के साथ पृथ्वी पूरी सजीवता से हमारे सामने होती है। It never takes rest, ये कभी नहीं रुकती, जीवन कभी नहीं ख़त्म होता, ये कभी स्थिर नहीं होती है और जीवन इसके अंदर संपूर्ण निष्क्रियता में भी चलता रहता है। How would keepingquiet affect the life in and around the sea? In and around the sea, समुद्र के अंदर और समुद्र के बाहर चारों ओर। ठीक है, तो सारी गतिविधियाँ जब हम बंद करके शांत रहते हैं तो यह किस प्रकार समुद्र के अंदर और उसके बाहर चारों ओर के जीवन को प्रभावित करता है। It will affect the life in and around the sea in two way.
सारी गतिविधियों के रुकी रहने पर यह समुद्र के अंदर और बाहर के जीवन को दो तरीके से प्रभावित करता है। The fisherman will stop fishing for some time. पहला ये कि मछुआरे समुद्र में मछलियों का शिकार करना कुछ समय के रोक के लिए रोक देंगे। जब वो शांत रहेंगे, सारी गतिविधियों को रोक देंगे, तो मछलियों का शिकार करना भी वो थोड़े समय के लिए रोक देंगे। नतीजा इसका क्या होगा? It will help the number of fish to recuperate. इस तरह से मछलियाँ अपनी कम हो रही संख्या को पुनः प्राप्त कर लेंगी। The men gathering salt will get some time to see their hurt hands get healed. तो वे लोग जो समुद्र के पानी से नमक बनाते हैं और उस नमक को जमा कर, करने का काम करते हैं, वो लोग भी इन शांत क्षणों में अपनी गतिविधियों को रोक दे, देंगे और तब वो नमक से घायल अपने हाथों को देखेंगे और कुछ न कुछ प्रयास करेंगे, उपाय करेंगे कि उनके हाथों का घाव भर जाए। How does the earth teach us that there is activity even in apparent stillness? पृथ्वी हमें ये सबक कैसे देती है कि प्रत्यक्ष स्थिरता के नीचे भी जीवन चलता है। अर्थात बाहरी तौर से देखने पर तो लगता है सब कुछ खत्म हो गया है, स्थिर है, मृत है, पर पृथ्वी के नीचे कहीं ना कहीं जीवन क्रियाशील रहता है। बहुत सी गतिविधियाँ अंदर ही अंदर चलती रहती हैं। तो इस ये हमको क्या बताते बता रहे हैं? We think that earth is dead as it remains still. कुछ समय ऐसा होता है जब हमें लगता है कि पृथ्वी की सतह पर कुछ भी नहीं है, यह ख़त्म हो गई है। ठीक है, और ख़ास करके ऐसा ठंड के मौसम में होता है। ठंड के मौसम का रेफरेंस इसलिए दिया जा रहा है क्योंकि हमारे कवि पैब्लो नेरुदा चिली के रहने वाले हैं, जहां ठंड के मौसम में बर्फ़ की मोटी चादर ज़मीन पर, पेड़ों पर, मकान पर सब जगह छाई रहती है। ठीक है, और ऐसा लगता है पृथ्वी से जीवन खत्म हो गया है, सिर्फ सफ़ेदी की ही सफ़ेदी दिखती है।
But many changes are taking place under the surface. ठीक है, लेकिन ऐसा दिखता है पर बर्फ से ढकी इस परत के नीचे जीवन गतिशील रहता है, कई तरह के परिवर्तन होते रहते हैं। ठीक है, many changes are taking place under the service surface, है ना, कई तरह के परिवर्तन होते रहते हैं। A seed that seems dead, गर्मियों के समय नीचे बर्फ के नीचे ज़मीन में दबा हुआ बीज जो मृत प्रतीत होता है, धीरे धीरे पानी को सोखता रहता है और उस बीज में एक नए पौधे को जन्म देने के लिए परिवर्तन होता रहता है। ठीक है, A seed that seems dead germinates under the earth and new life spring out from it. और मौसम अनुकूल होते ही वह अंकुरित होता है और नए जीवन के साथ पृथ्वी पर बाहर आ जाता है। Life is what it is about. How is keepingquiet related to life? Life is what it is about. जीवन वही है जो हो रहा है। तो जीवन शांत होकर स्थिर रहने से किस प्रकार संबंधित है? Keepingquiet is related to life because it will lead to introspection, है ना। शांत होकर स्थिर रहना जीवन से इस तरह संबंधित है क्योंकि यह शांत समय में हमें आत्मनिरीक्षण का अवसर देता है। When we all will be still, जब हम स्थिर रहेंगे, we will be able to think about the results of our about the results of our action. और जब हम शांत रहेंगे, आत्मनिरीक्षण करेंगे और ये सोचेंगे कि हम जो कर रहे हैं उसका परिणाम क्या होगा, तो हमको समझ में आएगा कि हम जो कर रहे हैं उसका परिणाम अच्छा हो सकता है या बुरा। और अगर हमें लगेगा कहीं कुछ गलत हो रहा है, then we will improve our life by doing better actions and stop doing wrong actions. और जब हमें होने वाले परिणाम का पता चलेगा, जब हम समझ लेते हैं कि इस काम का परिणाम क्या होगा, तो हम उसमें सुधार कर लेते हैं। अपनी गलत क्रियाकलाप को रोक कर बेहतर और अच्छे काम करने में लग जाते हैं। Wrong action which lead to war and death, और उस गलत काम को रोक देते हैं जो हमें युद्ध और मृत्यु की तरफ ले जाने वाले होते हैं।
Why does one feel a sudden strangeness on counting to twelve and keepingquiet? बारह तक गिनने के बाद जब हम शांत होने का प्रयास करते हैं तो एक अजीब सा अनजाना एहसास होता है। ऐसा क्यों होता है? Normally people are active and sound sounds of machines are heard. सामान्यतः अपने जीवन में लोग सक्रिय रहते हैं और अपने आसपास मशीनों की और तरह-तरह की आवाज़ों को सुनने के आदी होते हैं। When we keep quiet and introspect, जब हम अपने आप में शांत होकर आत्मनिरीक्षण करते हैं, it will be a strange and unfamiliar moment. तब ये मौन जो होता है ये अजीब सा और एक अनजाना सा क्षण होता है। Thus we feel a sudden strangeness at that moment. इसीलिए उस समय हमें अचानक अजीब सा एहसास होता है। What do the war mongers do? युद्ध की वकालत करने वालों से कवि क्या चाहता है? The poet wants the war monger will put on clean clothes and walk about with their brothers in the shade doing nothing. इन युद्ध की वकालत करने वालों से कवि चाहता है कि वो उल्टे सीधे सोचना छोड़ दें, युद्ध के बारे में ना सोचें, ठीक से रहें और साफ सुथरे कपड़े पहनें, अपने भाइयों के साथ पेड़ की छांव में चहलकदमी करें। शांति की सोचें, युद्ध की ना सोचें। What does the poet mean not move our arms so much? अपने हाथों को इतना न फैलाएं, इस बात से कवि का क्या आशय है? The poet means by the following line. इस लाइन से कवि का आशय है to cease all activities which man often use to harm others. जो हाथ दूसरों को नुकसान पहुंचाने के लिए उठते हैं उन हाथ को रोक दें, ऐसी सारी गतिविधियों को रोक दें। What do the fisherman do in the cold sea? मछुआरे ठंडे समुद्र में क्या करेंगे? The fisherman in the cold sea would not hurt whales and stay away from harmful activities. मछुआरे सम, ठंडे समुद्र में व्हेल मछली को बिल्कुल नुकसान नहीं पहुंचाएंगे और सारी नुकसान पहुंचाने वाली गतिविधियों से दूर रहेंगे।
What happened to man gathering the salt? वे लोग जो नमक इकट्ठा करते हैं उनके साथ क्या होता है? The man gathering salt got hurt in their hand due to continuous work. नमक में लगातार काम करने वाले लोगों के हाथों में नमक के कारण घाव हो जाते हैं। They would look at their hurt hands and take care of them during the exotic moment. उन शांत और अद्भुत क्षणों में जब वे अपने घायल हाथों को देखेंगे तो हाथों के घाव को भरने के लिए उनकी देखभाल करेंगे और उसे ठीक करने का प्रयास करेंगे। What can the earth teach us? पृथ्वी हमें क्या शिक्षा देती है? The earth teaches a lesson to mankind. पृथ्वी मानवता को सबक सिखाती है। How to live on it, कि पृथ्वी पर कैसे जिया जाए। Life and living never stop on earth. जिंदगी और जीवन धरती पर कभी नहीं रुकता। When everything appears to be dead, only one thing remains alive. It is the earth itself. जब पृथ्वी पर सब कुछ मृत प्राय सा प्रतीत होता है, तब भी एक चीज़ में जीवन रहता है और वो पृथ्वी स्वयं है। पृथ्वी अंदर उसकी गतिविधियाँ जीवन की चालू रहती हैं। What is the exotic moment the poet Pablo Neruda wishes for? वो कौन से अद्भुत क्षण हैं जिसका कवि पैब्लो नेरुदा इच्छा कर रहे हैं? Pablo Neruda wishes for the exotic moment when mankind will be free from greed, cruelty and harmful action. Pablo Neruda उस अद्भुत क्षण की इच्छा कर रहे हैं जब इंसान हर तरह के लालच, क्रूरता और दूसरों को नुकसान पहुंचाने वाले काम करने से मुक्त हो जाएगा। Unnecessary rash and noise causes unpleasantness and troubles. बिना मतलब की भाग दौड़, गहमा गहमी और शोरगुल जीवन में नाखुशी और परेशानी पैदा करते हैं। The poet wishes the noise of engine should cease, यानी कि रुक जाना। तो कवि चाहता है कि इंजन की और दूसरे मशीनों की तेज़ आवाज़ रुक जाए and peace and tranquillity, Shanti should prevail, और चारों ओर चैन और शांति फैल जाए, यानी कि शोरगुल ना हो, जीवन में शांति हो।
What are the different kinds of wars mentioned in the poem? इस कविता में किस तरह के युद्ध के बारे में बताया गया है? What is Neruda's attitude towards these wars? युद्ध के प्रति कवि का क्या रवैया है? The poet writes about wars against humanity and nature. इस कविता में कवि ने मानवता और प्रकृति के विरुद्ध होने वाले युद्ध के बारे में लिखा है। कौन-कौन से युद्ध हैं? देखिए, ग्रीन वॉर, हरित युद्ध, गैस केमिकल वॉर, गैस और रासायनिक युद्ध, वॉर विथ पॉइजनस गैसेस, जहरीली गैसों से किए जाने वाले युद्ध, न्यूक्लियर वॉर, नाभिकीय युद्ध, वॉर विथ एम्यूनिशन, हथियारों से किए जाने वाले युद्ध, एंड वॉर विथ फायर, और आग से किए जाने वाले युद्ध। इन सब are the kinds of war mentioned in the poem. तो इस कविता में इन सब युद्ध के बारे में कवि ने लिखा है। Neruda's attitude towards the war is one of the rejection. Neruda का रवैया युद्ध के प्रति नकारात्मक है। He feels that such wars may bring victory. वो महसूस करते हैं कि युद्ध चाहे कोई सा भी हो, दो में से एक पक्ष जीत जाता है और दूसरा हार जाता है। But there are no survivor to celebrate the victory. लेकिन इस युद्ध में दोनों ही पक्ष के इतने ज़्यादा लोग युद्ध में मरते हैं कि जीतने वाले पक्ष में भी उस आज़ादी की, उस जीत की खुशी मनाने वाला कोई नहीं होता है। तो ऐसे युद्ध से क्या फ़ायदा? वॉर्स ब्रिंग ओनली डिस्ट्रक्शन. युद्ध हमेशा विनाश लाता है। So students, this is all about the question answer of keeping quiet. आप खूब मेहनत करिए, Question Answer लिखिए और याद करिए और एग्ज़ाम में अच्छे नंबर ले आइए। Wish you all the best. Thanks for watching the video.